एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Current English Translation के Exercise 20 के सॉल्यूशन को लेकर, जिसमें है ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश। चलिए, तो इससे पहले के नाइन ऑल 19 Exercises के वीडियोज़ आपको अपलोड हो चुके हैं, यदि देखा नहीं है तो ऊपर आपको आई बटन में मिल जाएगा एक्सरसाइज 19 और ऑल के भी Playlist की, और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी। चलिए, तो इसमें क्या है ये ध्यान में ज़रा सा हम लोग देख लें। जैसे आपको नॉर्मली पता है आई और वी के साथ क्या होता है, तो शैल लगता है फ्यूचर में, और बाकी मैं तो ठेठी में सीधा लिख देता हूँ कि बाकी जितना भी है उसमें लग जाता है विल। अब क्या हो जाएगा, इसी को जब उल्टा कर देंगे, है ना, कि बाकी में लगा देंगे शैल और आई वी के साथ लगा देंगे विल, तो अवश्य का अर्थ हो जाएगा। अंग्रेजी में जब ग्रामर में आप पढ़ेंगे इसको तो इससे तीन चीज़ों का बोध होता है, धमकी का, प्रॉमिस का यानी वादा का, और विलिंगनेस यानी इच्छा का। खैर यहाँ हमें उस चीज़ों को नहीं है, जहाँ अवश्य रहेगा वहाँ उल्टा कर देंगे, ठीक है। चलिए तो मिलाते हैं, वह अवश्य प्रसन्न रहेगा तो ही शैल बी हैप्पी, है ना, <clears throat> अवश्य इसलिए अन्यथा विल लगता। तुम अवश्य स्वस्थ रहोगे, you shall be healthy. मैं अवश्य तैयार रहूँगा, I will be ready, अन्यथा शैल होता है। मैं अवश्य थका रहूँगा, I will be tired. वैसे एक चीज़ बता दें, अवश्य ना भी रहे तो आई के साथ आप विल का प्रयोग कर सकते हैं, इससे प्रॉमिस का पता चलता है, ऐसा नहीं है, है ना। दूसरे की तरफ से तो हम प्रॉमिस नहीं कर सकते, अपने तरफ से कर सकते, इसलिए आई के साथ विल हम लगाएंगे, सामान्य में भी लगा सकते हैं। मैं अवश्य महान बनूंगा, I will be great. हम लोग अवश्य भूखे रहेंगे, we will be hungry. तुम अवश्य परेशान रहोगे, you shall be troubled, है ना, शैल बी। उसके बाद है वे लोग अवश्य दोषी रहेंगे, है ना, तो हो जाएगा they will, they shall be guilty. Sita अवश्य भाग्यशाली होगी, Sita will shall be lucky. Ram अवश्य उपस्थित रहेगा, राम शैल बी प्रेजेंट। तुम अवश्य उपस्थित रहोगे, you shall be present. वे लोग अवश्य उदास रहेंगे, they shall be sad. गरीब लोग अवश्य दुखी रहेंगे, the poor shall be sad. तुम अवश्य एक अच्छा आदमी बनोगे, you shall be a good man या पर्सन भी हो सकता है। वे अवश्य नेता बनेंगे, they shall be leaders. वे लोग अवश्य परेशान रहेंगे, they shall be troubled. आगे बढ़ते हैं और आगे है सीता अवश्य सुंदर होगी, सीता शैल बी ब्यूटीफुल। मैं अवश्य आपका सेवक बनूंगा, I will be your servant, है ना, सर्वेंट मीन्स नौकरी नहीं, सेवक भी। मेरा भाई अवश्य <clears throat> नेक होगा, my brother shall be gentle. वे लोग अवश्य भूखे रहेंगे, they shall be hungry. तुम अवश्य एक बड़ा आदमी बनोगे, you shall be a great man या पर्सन।
सॉरी। उसके बाद है वह अवश्य परेशान रहेगा, ही शैल बी रेडी। बच्चे अवश्य प्रसन्न होंगे, the children shall be happy. ठीक है, तो इतना ही था इसमें टोटल। <clears throat> इसके बाद आप देख सकते हैं अगला वीडियो हमारा 21 एक्सरसाइज का आएगा। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा, कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी। कोई कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट ज़रूर करें, मैं रिप्लाई ज़रूर देता हूँ, एक दो दिन देर से ही सही लेकिन रिप्लाई ज़रूर देता हूँ। और हाँ, कमेंट में ये भी लिखें हमारे वीडियोज़ कैसे आपको लगते हैं और क्या-क्या आपको लगता है कि होना चाहिए। चैनल पे नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें, जिससे कि उसमें ऑल को प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियोज़ सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज़ आपको ढूंढने में आसानी हो। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। यदि आप अपनों का करते हो केयर तो इस वीडियो को कर दें शेयर। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।